Once again.
Hello friends, आज के इस वीडियो में हम लोग एक इंपॉर्टेंट केस लॉ समझने का प्रयास करेंगे और यह केस लॉ है Rakesh kumar paul बनाम state of Assam. इस केस में माननीय उच्चतम न्यायालय के समक्ष दो प्रश्न विचारणीय थे। पहला यह प्रश्न था कि यदि कोई व्यक्ति किसी ऐसे अपराध का आरोपित है जिसकी सज़ा अधिकतम दस वर्ष की कारावास है और वह साठ दिनों तक जेल में रहा, जेल में है, साठ दिनों से जेल में है और आरोप पत्र समर्पित नहीं किया गया है, तो क्या वह जमानत का अधिकारी है? दूसरा प्रश्न यह था कि यदि ऐसा व्यक्ति लिखित आवेदन न देकर मौखिक आवेदन करे तो क्या वह जमानत का अधिकारी है? आइए हम इन दोनों प्रश्नों को समझने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग फैक्ट सिचुएशन समझने का प्रयास करें। इस वाद में आवेदक प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत आरोपित था और जिस अपराध का वह आरोपित था उस अपराध की सज़ा चार बरस से लेकर दस बरस तक की थी, दस वर्ष तक की कारावास थी, यानी अधिकतम सज़ा दस वर्ष की कारावास थी। आवेदक ने स्पेशल कोर्ट में नियमित जमानत का आवेदन दिया जो खारिज कर दिया गया न्यायालय द्वारा। तदुपरांत आवेदक ने उच्च न्यायालय में नियमित आवेदन, नियमित जमानत का आवेदन दिया तथा सुनवाई के दौरान यह दलील दी गई कि साठ दिन व्यतीत हो गए हैं और आरोप पत्र आवेदक के विरुद्ध समर्पित नहीं किए गए, इसलिए वह जमानत का अधिकारी है। माननीय उच्च न्यायालय द्वारा इस दलील पर विचार करते हुए इस आधार पर खारिज कर दिया गया कि इस वाद में, यानी ऐसा अपराध जिसकी अधिकतम सजा दस वर्ष की कारावास है, उसमें नब्बे दिन समय रहता है प्रोसिक्यूशन को चार्जशीट दाखिल करने के लिए। अब हम लोग पहला वाला प्रश्न लेते हैं। ये फैक्ट सिचुएशन था, पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न में जो प्रश्न पैदा होने का कारण था वह cr p c की धारा एक सौ सड़सठ की उपधारा दो में एक अभिव्यक्ति है, not less than ten years.
माननीय उच्चतम न्यायालय ने इस शब्दावली का यह अर्थ निकाला कि not less than ten years का मतलब होता है कि कम से कम दस बरस या इससे अधिक, तथा इस व्याख्या के आधार पर माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा यह अभी निर्धारित किया गया कि यदि कोई अभियुक्त किसी ऐसे अपराध का आरोपित है जिसकी अधिकतम सजा दस वर्ष है और वह साठ दिन से काराधीन है तथा आरोप पत्र समर्पित नहीं किया गया है तो वह जमानत का अधिकारी है। दूसरा जो प्रश्न था, दूसरा प्रश्न यह था कि क्या ऐसा व्यक्ति लिखित आवेदन न देकर मौखिक आवेदन करे तो क्या वह जमानत का अधिकारी है? इस दलील पर प्रोसिक्यूशन द्वारा यह आपत्ति की गई कि चूंकि अभियुक्त या आवेदक ने आवेदन के लिए उचित जमानत के लिए उचित आवेदन नहीं दिया है, इसलिए वह जमानत का, इसलिए यह दलील पोषणीय नहीं है, मेंटेनेबल नहीं है। इस पर उच्चतम न्यायालय द्वारा यह कहा गया कि उच्च न्यायालय में प्रोसिक्यूशन द्वारा ऐसा कोई आपत्ति दर्ज नहीं किया गया था तथा उच्च न्यायालय ने इस दलील के गुण दोष पर विचार करते हुए इस आधार पर इस दलील को खारिज कर दिया कि इस केस में, यानी ऐसे केस में जो 10 वर्ष अधिकतम जिसकी सज़ा 10 वर्ष की कारावास है, उसमें 90 दिन का नियम लागू होगा। तो चूंकि उच्च न्यायालय ने गुण दोष की विवेचना करते हुए खारिज किया था इस दलील को और ऐसा कोई आपत्ति उच्च न्यायालय में प्रोसिक्यूशन द्वारा नहीं दर्ज कराई गई थी, इसलिए उच्च न्यायालय ने इस आपत्ति को, प्रोसिक्यूशन के इस आपत्ति को दरकिनार कर दिया और यह अभी निर्धारित किया गया कि यदि लिखित आवेदन न देकर मौखिक आवेदन भी न्यायालय में किया जाए तो ऐसा व्यक्ति जमानत का अधिकारी है। यह मेरा एक छोटा सा प्रयास था इस केस लॉ को स्पष्ट करने के लिए। यदि इससे कोई, इससे संबंधित कोई आपका प्रश्न हो, जिज्ञासा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।